देखिए, अभी नाश्ते में आलू बना रही हूँ। इस तरीके से आज नए तरीके से गोल गोल काट कर फ्राई कर लिए हैं। हींग और जीरा डाला था ऑयल में बस। और देखिए, अच्छे से इनको पहले फ्राई कर लेना है और फिर इसमें नमक डाला है मैंने, ऐड किया है। और फ्राई करने से ना आलू पक जाते हैं, जल्दी गल जाते हैं। और इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डालूँगी मैं। और मैंने इसमें हल्दी नहीं डाली थी। लाल मिर्च से इसका कलर बहुत अच्छा आता है। और देखिए, अच्छे तरीके से लाल मिर्च और नमक डालकर इसको मिक्स कर लूँगी, अच्छी तरह फ्राई कर लिए हैं। और इस तरीके से ना ये गल भी जल्दी जाते हैं। अब इसमें मैं टमाटर ऐड करूँगी और थोड़ी सी कसूरी मेथी, ये मेरे हस्बैंड ही इसमें डाल रहे हैं। इस समय मैं वीडियो बना रही थी। कसूरी मेथी इसमें मिक्स कर दी थी। और देखिए आलू गल गए हैं। अब इसमें मैं टमाटरों को कद्दूकस करके डाल रही हूँ, क्योंकि ना इससे जो है आलू जल्दी गल भी जाते हैं। और अगर पहले टमाटर डाल देते हैं तो आलू जो है नए वाला है, जल्दी गलता नहीं है। और अच्छे से टमाटरों को मैंने मिक्स कर दिया था, हस्बैंड ही कर रहे हैं देखिए, थोड़ी थोड़ी हेल्प कर देते हैं वो मेरी कभी कभी। तो इस तरीके से मिक्स करके अच्छे से इसको ढककर पकाएंगे हम अभी। आधे से ज़्यादा आलू हमारे फ्राई होकर गल गए हैं। अभी टमाटर को भी पकाना तो ढककर पकाएंगे। और देखिए आलू बनकर बिल्कुल रेडी है आलू की सब्ज़ी। मैंने अपना तरीका शेयर किया, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके को। बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये। और देखिए बिल्कुल और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बने थे, सबको पसंद आए थे। और इस तरीके से आप भी आलू बनाकर ज़रूर देखिएगा। और देखिए परांठे भी बन गए, आइए आप भी खा लीजिए परांठों के साथ यम्मी यम्मी आलू बहुत टेस्टी बने थे।
और देखिए अभी सुबह दोपहर का एक बज गया और सारे काम हो गए हैं मेरे जो भी होने थे, जो शुरू शेयर किए हैं मैंने। अब मिल रही हूँ मैं आपसे दोपहर के समय, एक बज गया अभी दोपहर का। और अभी जो है लंच बनाऊंगी और लंच में जो भी बनाऊंगी आपके साथ शेयर करती हूँ। अभी बने रहिए मेरे ब्लॉग में।
और देखिए अभी छत पर गई थी तो इतने अच्छे अच्छे फूल खिले हुए हैं सारे। ये पिटूनिया, पेंजी और ये गजानिया का एक नया फूल खिला है, इसमें अभी एक की कली बनी हुई है। और सभी पौधों में ना छोटे छोटे प्लांट जो फ्लावर्स हैं खिले ही हुए हैं और बहुत सुंदर लग रहे हैं। इस समय धूप अच्छी है ना, तो सब पौधों में जो फ्लावर्स आए हुए हैं। और जो मैंने नए नए लगाए थे और फूलों, गेंदे के फूलों को मैंने बीज बनाकर सुखाकर डाला था ना, उनमें भी फूल जो हैं उनमें भी पौधे निकल आए हैं। सब गमलों में थोड़े थोड़े मैंने वो पंजीरी सी डाल दी थी सुखाकर गेंदे के फूलों की, तो उससे जो सब प्लांट सब गमलों में ना निकल आए हैं पौधे, अभी दिखाऊँगी आपको। ये देखिए साइकिल प्लांटर भी है और ये बेल सूख गई थी, अभी हरी हो गई। और इस समय सारे पौधे ही अच्छे हरे भरे हो रहे हैं और पानी डालाते हैं सुबह इसमें जाकर। और देखिए ये भी एलोवेरा लगाया था ये प्लांटर में, ये भी अच्छा चल गया है। और ये शूज़ देखिए, इसमें मैंने टर्टल वाइन लगाई थी और ये भी चल गई इसके अंदर। और सारे ही प्लांट्स जो हैं बहुत अच्छे चल रहे हैं। और ये भी बेल सूख गई थी, ये भी अच्छी हो गई। ये देखिए बाल्टी में गेंदे के फूल डाले थे, इनसे भी पौधे निकल आए और कलियाँ भी आ गई इसमें, बहुत अच्छा लग रहा है ये भी। और ये देखिए रंग बिरंगी सब्जी चुकंदर डाली है इसमें, मूली की भुजिया बनाई थी मैंने। और ये नीचे आकर भी धूप में थोड़े से प्लांट्स रख दिए हैं। नीचे अब थोड़ी सी धूप आ जाती है हमारे जाल में से, तो यहाँ पर भी सारे प्लांट्स मैंने रख देती हूँ मैं, धूप लगवा लेती हूँ उनको भी, क्योंकि खाना बनता है इनका धूप से, धूप की सब पौधों को ज़रूरत होती है, तो इनको भी अच्छे से मैं धूप लगवा लेती हूँ। और पानी जो है बहुत दिनों बाद डालती हूँ उनमें मैं। Thank you, नमस्ते, बाय।